आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आरोह का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले आरोह का अर्थ समझते हैं। आरोह का अर्थ होता है ऊपर की ओर जाना या आरोहण, यानी कि किसी चीज़ का ऊपर की तरफ जाना को हम आरोह करना कहते हैं, यानी कि ऊपर चढ़ना या चढ़ाई करना। तो आरोह का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा अवरोह, और अवरोह का अर्थ होता है नीचे उतरना या अवनति करना। आइए अब हम आरोह और अवरोह को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि पर्वतारोहण के दौरान आरोह कठिन था, यानी कि पर्वत पर चढ़ने के दौरान जो है ऊपर जाना कठिन था। या फिर आप कह सकते हैं कि उसके करियर का आरोह तेजी से हो रहा था, यानी कि वह अपने करियर में तेजी से ऊपर जा रहा था। या फिर आप कह सकते हैं कि पहाड़ी का अवरोह करना कठिन था, यानी कि पहाड़ी से नीचे उतरना कठिन था। या फिर आप कह सकते हैं कि संगीत में अवरोह का अभ्यास करना चाहिए, यानी कि संगीत में हमें जो सुर है उसको नीचे लाने का जो है अभ्यास करना चाहिए।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।